रविशंकर जी, Digital India हर जहन में है, आपको देखते ही आता है और प्राइम मिनिस्टर ने इसका ऐलान भी किया। लेकिन हमें लगता है कि आज शुरुआत की जाए। इस देश के भीतर जितनी घटनाएँ हो रही हैं, हमने कुछ आंकड़े निकाले। पिछले एक बरस के भीतर गुज्जरों का आंदोलन, पाटीदारों का आंदोलन और अब जाट समुदाय का आंदोलन, सरकारी संपत्ति को नुकसान तकरीबन ग्यारह हजार करोड़ से ज्यादा का एसोचैम ये कहता है। इसके तहत तो Digital India भी आ जाता, Make in India का बहुत हिस्सा आ जाता, बहुत सारी स्थिति आ जाती। इसका मतलब यह है कि आप लोग एक मुश्किल से गुजर रहे हैं या लगता है नहीं?
देखिए, लोकतंत्र है, लोगों को अपनी बात कहने का अधिकार है, कुछ लोगों को अपनी बात जरूरत से ज्यादा कहने का अधिकार है। मैं हिंदुस्तान का दो स्वरूप देख रहा हूं। एक स्वरूप कल कारूबाई, एक माओवादी प्रभावित राजनांद गांव में 104 साल की महिला जो स्वच्छ भारत अभियान के लिए अपनी बकरी बेचती है ताकि वहां शौचालय बन सके। प्रधानमंत्री उसका सम्मान करते हैं और उसके पैर छूते हैं। दूसरा स्वरूप है एक जाट पवन कुमार, आर्मी का कैप्टन जिंद का, जो हमारे डिजिटल Facebook पे लिखता है, कुछ को चाहिए आरक्षण, कुछ को चाहिए आजादी, हमें चाहिए एक रजाई। शायद एक भविष्य के भारत की कल्पना करता है और दूसरे दिन शहीद होता है। ये दोनों हिंदुस्तान है। इस हिंदुस्तान में हमें आगे का रास्ता बनाना है और हम बना रहे हैं। हमारी सरकार आई थी, प्रधानमंत्री ने कहा था हमारी सरकार गरीबों के लिए काम करेगी। आज मैं आपको बताऊं, किसानों के लिए, आपको मालूम है कि ये जो पूरा आपका केन ग्रोअर्स का ड्यूज था इक्कीस हजार करोड़ का, आज वो घटकर सात सौ करोड़ रह गया है हमारे इंटरवेंशन के कारण। जनधन की बात बहुत हुई, लगभग 20 करोड़ अकाउंट खुलते हैं जिसमें बत्तीस हजार करोड़ रुपए जमा होते हैं, जिसमें इकसठ परसेंट ग्रामीण है, अंठावन परसेंट महिलाएं हैं। ये काम देखा आपने। मुद्रा में अब तक एक लाख करोड़ हम बांट चुके, जिसमें दो लाख लोगों को फायदा हुआ। जीवन सुरक्षा में और जीवन ज्योति में बारह करोड़ लोगों ने अप्लाई किया, फायदा हो रहा है। एक देश ये बन रहा है। आपने चर्चा की Digital India से। Digital India, make in India, skill India, startup India, ये सभी भारत को बदलने वाले कार्यक्रम हैं। और मैं आपको एक, इस आपके प्रश्न की श्रृंखला में मैं आपको एक और उदाहरण देता हूं।
लंदन में प्रधानमंत्री जी ने भारतवासियों को संबोधित करते हुए अलवर के इमरान खान की चर्चा की थी, आपके यहाँ भी दिखाया गया था। पचास हजार हिंदुस्तानी बैठे हुए थे कि वो देश को बदलने का काम कर रहे हैं। मैंने अपने सीएमडी बीएसएनएल को कहा कि कल सुबह जाइए, मैनेजर को कहिए वहां गुलदस्ता दे, मेरी उसके बात कराए। सुबह नौ बजे वो फोन पर आए। हमने कहा इमरान खान साहब कल पीएम ने लंदन में आपका नाम लिया, आपको मालूम है? कहा सर एक बज गया था, मैं सो गया था, पड़ोसियों ने रिश्तेदारों ने जगाया। हमने कहा क्या करते हैं आप? उन्होंने कहा मैं संस्कृत हाई स्कूल में मैथमेटिक्स का टीचर हूं अलवर में। कहा करते क्या आप? कहा मैं ऐप्स बनाता हूं कंपटीशन के लिए, फिजिक्स का, मैथ्स का, बाकी बच्चों के लिए। कहा कितने बच्चे यूज करते हैं? कहा तीस लाख बच्चे। एक हिंदुस्तान ये भी है, Digital India उस हिंदुस्तान को जगाने के लिए है। और ऐसे बहुत सारे हिंदुस्तानी हैं जो तमाम इन परेशानियों के बावजूद एक नए आशा के साथ देख रहे हैं। दोनों चलेगा, रास्ता निकालेंगे, लेकिन भारत का रास्ता बहुत सही है। पुण्य प्रसून वाजपेयी जी, आपको जानकर खुशी होगी क्योंकि आपने डिजिटल की बात की। आज इस मुल्क में सौ करोड़ मोबाइल फोन हो गए, चालीस करोड़ इंटरनेट हो गए। आज इस देश में दस करोड़ मोबाइल बन रहे हैं, पहले पचास लाख बनते थे एक साल पहले। तो ये काम भी हो रहा है, दोनों काम साथ चलेगा। देश देखिए, मैं छात्र जीवन से राजनीति में हूं Vajpayee ji, I am a very optimist person. हमने हमेशा लगता है कि इस देश में आगे बढ़ने की एक बहुत बड़ी ताकत है। देश बढ़ेगा, हम उसके लिए इनेबलिंग एटमॉस्फेयर बना रहे हैं।
रविशंकर जी, ये बात आप सत्ता में नहीं होते तो भी कहते तो भी अच्छी लगती, लेकिन सत्ता में आप हैं, सरकार है आपकी, और जब आप इस बात का जिक्र करते हैं, एक एक शख्स का नाम लेते हैं, तो मसला ये नहीं है कि कितने करोड़ लोगों के पास मोबाइल है, पैन लगभग 22 करोड़ आप ही के यहाँ से डाटा निकला, लगभग 22 करोड़ लोगों के पास पैन है। इस देश में टैक्स पेयर जो हैं तीन साढ़े तीन करोड़ से ज़्यादा है नहीं। और इसी देश में हमें भी खबर दिखानी पड़ती है कि तीन रुपये पचासी पैसे में मिड डे मील बिहार में मिलता है और एक कलछुन खिचड़ी के लिए उसके पिता को मार दिया जाता है। ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन हम बार बार आपसे कह रहे हैं कि ये सरकार इसलिए नहीं आई थी कि आप एक नाम लें आज मंच पर बैठ के। अब हनीमून पीरियड नहीं, अब आपके सामने एक ऐसा बजट और ऐसा देश है जिसमें कई देश हैं और उन देशों को मिलाकर आपको चलना है। कठिन रास्ता है।
देखिए, मेरा जवाब बहुत सीधा है। हमने कब कहा कि रास्ता कठिन नहीं है? उसको ठीक करने के संकल्प के साथ हम आए हैं। आज दुनिया के आर्थिक क्षितिज पर तनाव है, टेंशन है, आपको मालूम है। इसके बावजूद भारत एक कंसिस्टेंट ग्रोथ रेट हम दे रहे हैं सेवन परसेंट प्लस, और सबसे अधिक एफडीआई आ रहा है, सबसे अधिक लोग आशा भरी निगाहों से देख रहे हैं। अब मैं सारी रेटिंग एजेंसी को आपके सामने कोट नहीं करूंगा।
गुड गवर्नेंस सबसे जरूरी है। वाजपेयी जी, मैं संचार भवन में बैठता हूं जहां टू जी होता था, उसी कुर्सी पर बैठता हूं जिस पे हमारे पूर्ववर्ती बैठते थे। कुछ पत्रकार मित्रों ने व्यंग किया कि रवि जी आपने कुर्सी को बदला कि नहीं बदला। हमने कहा नहीं, मैं उसी कुर्सी पर बैठता हूं, वहां का काम ठीक कर दिया। और आज आपको मैं बड़े विनम्रता से कहता हूं, आप संचार भवन में आइए, आपको एक मिडिलमैन नहीं मिलेगा। जो काम होना है वो सबका होता है, जो काम नहीं हो सकता वो किसी का नहीं होता है। यही बगल में कोयला विभाग में हो रहा है। आज अगर ऑक्शन हुआ तो एक लाख दस हजार करोड़ रुपया है। तो गुड गवर्नेंस, और आज मैं बहुत प्रामाणिकता और ईमानदारी से कहूंगा, हमारी सरकार ईमानदारी से काम करती है। मैं एक वरिष्ठ कैबिनेट मिनिस्टर हूं, तो ये आपको बहुत ईमानदारी से कहना चाहता
नहीं तो क्या तारतम्य की कमी है? क्योंकि आप लोग वोडाफोन को जब नोटिस दिया गया था तब आप इसके खिलाफ थे, प्राइम मिनिस्टर ने कहा, फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा, लेकिन नोटिस चला गया।
हूं। देखिए, नहीं, मैं, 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 मैं आपसे एक बात कहता हूं, अच्छा कि आपने विषय उठाया, क्योंकि Aaj Tak देश का सबसे तेज और लोकप्रिय चैनल है, तो चर्चा हो ही जाए।
मैसेज दुनिया में क्या गया आप भी जान रहे हैं।
भारतीय कंपनी इंग्लैंड में जाती है तो टैक्स लगता है कि नहीं लगता है? फार्मा कंपनियों पर अमेरिका में टैक्स लगता है कि नहीं लगता है? पीएम ने कहा रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स नहीं लगेगा। मैंने कहा, मैं उस समय कानून मंत्री था कि बॉम्बे हाईकोर्ट में एक फैसला उनके पक्ष में हुआ था, हमने कहा हम अपील नहीं करेंगे। अब एक टैक्स लाइबिलिटी है, उसका रास्ता निकालना है। अब वो कह रहे हैं कि मामला आर्बिट्रेशन में है। अब बाकी इसके बारे में रेवेन्यू विभाग ने कहा है आप स्टे का प्रेयर करिए, हम उसके लिए कार्रवाई करेंगे। लेकिन पूरे भारत की आर्थिक क्षमता को एक वोडाफोन पर सीमित करना, यह मैं ठीक नहीं मानता।
नहीं नहीं, हम ये नहीं कह रहे हैं, क्योंकि आपके सामने
वरना, वरना फिर भारतीय कंपनियां इंग्लैंड में, अमेरिका में, यूरोप में कितना टैक्स दे रही हैं और केस भी लड़ती हैं।
नहीं, चूंकि वो क्या ये पॉलिटिकल नारे थे सेंसेक्स को लेकर, डॉलर को लेकर, विदेशी पूंजी निवेश को लेकर, स्वदेशी सोच को लेकर, ये पॉलिटिकल नारे थे, ब्लैक मनी को लेकर, सारी चीजें तो की ही गई, लेकिन हम लोग खड़े कहां पर हैं आज? क्योंकि दूसरा बजट अब आ रहा है फुल फ्लेजेड।
देखिए, मैं आपसे फिर कहना चाहूंगा, आप एक देश को कैसे आंकते हैं? जेएनयू की घटना हुई, दुर्भाग्यपूर्ण है। जाट आंदोलन हुआ, देश में आंदोलन होते रहते हैं, उसका रास्ता निकालने की कोशिश कर रहे हैं। आप जेएनयू के स्वयं पढ़े हुए हैं, मैं मानता हूं कि जेएनयू भारत का एक बहुत ही प्रीमियर इंस्टीट्यूशन है। उसने बड़े-बड़े पत्रकार, पंडित वाजपेयी जी ऐसे आईएएस, आईपीएस, आईएफएस को पैदा किया है, एक से एक अच्छे सिविल सर्वेंट्स को पैदा किया है, पॉलिटिकल लीडर्स को पैदा किया है। वहीं पवन भी पढ़ा था, आज आपने देखा होगा। एक जेएनयू का यह स्वरूप है। दूसरा स्वरूप है, अगर कुछ लोग इस तरह से कहेंगे कि भारत को तोड़ने तक जंग चलेगी, जंग चलेगी, यह भी एक विषय है, उस पर भी हमें एक व्यू लेना है और हमें व्यू लिया है। लेकिन मैं आपसे एक बड़ी बात कहना चाहता हूं, आप देश को देखते कैसे हैं, यह नजरिया इंपॉर्टेंट होता है। मैं देश को देखता हूं, देश में एक आशा का माहौल है। क्या किसानों के लिए, क्या मजदूरों के लिए, ये पेमेंट ऑफ बोनस एक्ट में ये चर्चा बहुत कम हुई है। पहले दस हजार की मियाद थी, हमने उसको इक्कीस हजार कर दिया क्योंकि अब समय गुजर गया है। तो चाहे वो गरीबों के लिए, चाहे वो किसानों के लिए, चाहे वो Digital India के लिए, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग के लिए, चाहे वो स्किलिंग के लिए, आज देश एक नई दिशा से देख रहा है। अब आपको लगता है कि कुछ काम नहीं हुआ तो आपके ये बोलने के अधिकार का मैं सम्मान करता हूं, और आप मेरे इस अधिकार का सम्मान करिए कि मैं देश घूमता हूं और देश में एक आशा का माहौल बना है और देश आगे बढ़ रहा है। चलने दीजिए, जो देख रहे हैं वो तय करेंगे।
तो प्राइम मिनिस्टर को यह कहने की जरूरत क्यों पड़ती है? साजिश हो रही है, एनजीओ एक हो रहे हैं, कुछ ऐसी ताकतें हैं जो दलाली करती थी, वो उनको नहीं मिल रही है दलाली, तो वो एकजुट हो रहे हैं। ये कहने की जरूरत क्यों पड़ती है?
बिल्कुल जरूरत थी। इस देश में मैं बहुत ईमानदारी से मानता हूं कि ऐसे बहुत से तत्व हैं जो भारत को आगे
साख और इकबाल गायब क्यों हो रहा है? जेएनयू के मसले में इंस्टीट्यूशन काम करना चाहिए, नहीं किया। जाट आंदोलन के समय में इंस्टीट्यूशन को कहीं नजर आना चाहिए, नहीं नजर आया। एनजीओस को लेकर आपने जो भी उनके सीज किए या उनके बैंक अकाउंट्स को रोका, आपने काम किया। हमारा कहना है आपको ये कहने की जरूरत क्यों पड़ रही है? आप करिए ना।
आ,
अंतर क्या हुआ सर? एक मिनट, अंतर क्या हुआ जब राहुल गांधी सत्ता में थे और वो कहते थे और इस देश के लोग उन्हें पप्पू कहते थे, ये फैक्ट है। लेकिन आज की तारीख में आप कह रहे हैं, हो क्यों नहीं रहा है? हम बार बार ये समझना चाहते हैं।
श्रीमान जी, पहले मैं आपके इस टिप्पणी का बहुत बड़ा प्रतिकार करता हूं अगर हमारे प्रधानमंत्री के बारे में आपकी यह सोच है।
हम प्राइम मिनिस्टर के बारे में नहीं सोच रहे, हम मैसेज आ रहा है, एक परसेप, परसेप्शन बन रहा है।
आपने वही कहा और यह आपका पूर्वाग्रह बताता है, क्षमा करिए आप। मैं बहुत कस के प्रोटेस्ट कर रहा हूं आपके स्टेटमेंट को, यह पब्लिक जा रहा है। I am sorry mister Vajpayee, अगर इस तरह के शब्दों का प्रयोग आप मोदी जी के बारे में करेंगे तो मैं आपका प्रतिकार करता हूं।
राहुल गांधी सर, हम ये कह रहे सत्ता में रहते हुए
आ, आपका मुझे बोलने दीजिए, आप आपके बोलने का सार वही था और यह आपका व्यक्तिगत पूर्वाग्रह हमारे प्रधानमंत्री के खिलाफ बोल रहा है और मैं रिकॉर्ड पे बोल रहा हूं। चलिए खत्म करिए इस बात को। मेरा सिर्फ कहना यह है, प्रधानमंत्री को अपनी बात कहने का अधिकार है या नहीं है, बताइए।
नहीं, यकीनन है
देखिए, मैं आपसे आज एक बात कहूंगा, आप देश के बहुत बड़े पत्रकार हैं और मेरे मित्र भी हैं, और मेरे प्रधानमंत्री के बारे में आपकी धारणाओं से मैं अवगत हूं। तो कम से कम आप जब बोलें तो शब्दों के चयन का ध्यान रखें, वरना मैं जवाब दूंगा।
सर, एक मिनट, वो हमारे भी प्राइम मिनिस्टर हैं, इस देश के प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है।
वो आपके स्वर से नहीं दिखाई पड़ा जो आपने शब्द का प्रयोग किया।
मन, जिस समय मनमोहन सिंह थे आपने भी देखा होगा।
राहुल गांधी हारे हैं, बुरी तरह से हारे हैं, आप देख रहे हैं। राहुल गांधी के बहुत सारे वक्तव्य गैर जिम्मेवार होते हैं। वो गए जेएनयू में, बात उससे आगे बढ़ी, कभी उन्होंने नहीं कहा कि ये नारे गलत हैं। जब बाद में हम लोगों ने कस के और मैंने टिप्पणी करनी शुरू की तो दो दिन बाद उनका प्रतिकार आया। क्या मतलब है इसका? आपने राहुल गांधी से सवाल पूछा अपने चैनल पर कभी?
यकीनन हमने तमाम कांग्रेस के नेताओं से पूछा, इसीलिए वो चौवन सीट पर आए हैं सर, इसीलिए आपको 380
तो इस, इसीलिए इसीलिए और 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 श्रीमान वाजपेयी जी, हम कैसा काम कर रहे हैं ये देश की जनता तय करेगी और तय करेगी।
यकीनन।
आप मुझसे सवाल पूछें, आपके सवाल पूछने का अधिकार का मैं सम्मान करता हूं और आप मेरे जवाब के अधिकार का भी सम्मान करिए, बाकी देश के ऊपर छोड़ दीजिए।
तो ये बताना चाहिए ना कि सेंसेक्स नीचे क्यों जा रहा है, आप लोगों को चिंता थी, रुपया नीचे क्यों जा रहा है, तेल की कीमत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में 30 डॉलर तक पहुंच गई, 140 जब डॉलर थी तब भी जनता वही वसूल करती थी। सूखे को लेकर आप सेस लगा रहे हैं, जनता से पैसा ले रहे हैं, लेकिन किसानों की खुदकुशी वैसे ही हो रही है। बताइए।
अब अब आइए, मैं एक एक करके जवाब देता हूं। आपने बात की किसानों की, दो साल से देश में बारिश कमजोर हुई है, हमने फसल बीमा योजना लाया कि नहीं लाया, उसको लिबरलाइज किया कि नहीं किया, कि दो परसेंट डेढ़ परसेंट पर अगर आपका पानी से डूब गया या आपके खलिहान में खराब हो गया तो उसको लाया। आप मुझे ये बताइए कि हमने ये कहा कि नहीं कि 50 परसेंट कवरेज होगा जो पहले 33 परसेंट था उनके लॉस के लिए, किसानों के सॉइल टेस्टिंग का लाया कि नहीं लाया। अब आप बात कर रहे हैं सेंसेक्स की, सेंसेक्स आता है जाता है, चाइना डाउन है आगे बढ़ता है, लेकिन भारत की ग्रोथ रेट सेवन परसेंट प्लस है कि नहीं, आप मुझे ये बताइए। देश में हाईएस्ट एफडीआई आया है कि नहीं आया है? मैंने अभी कहा इस देश में 100 करोड़ मोबाइल फोन बन रहा है कि नहीं बन रहा है, 10 करोड़ अभी मैंने आपको बताया। तो दोनों देखने का दो नजरिया है।
बजट के बाद मंत्रिमंडल विस्तार कुछ चेंज हो रहा है?
कमाल है, कुछ मेरे कैजुअल कमेंट को भी पकड़ लेते हैं, ये भी तो आपका अधिकार है। देखिए वाजपेयी जी, मैं आपको, मैं अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में भी मंत्री रहा हूं और आज भी मंत्री हूं। मैं बहुत ईमानदारी से कहना चाहता हूं, मैं कभी नहीं मानता हूं कि यह कुर्सी स्थायी है, यह भी स्थायी नहीं है और मेरे मंत्री कुर्सी भी स्थायी नहीं है। यहां भी मेरी छुट्टी करने वाले हैं आप अंतिम सवाल के बाद। लेकिन जब भी कुर्सी पर रहूंगा ऐसा काम करूंगा कि देश हित आगे बढ़े, देश का विकास हो। यह हमारे काम करने का तरीका है। अब जहां तक पुनर्गठन की बात है, यह प्रधानमंत्री का विशेषाधिकार है और हमारे प्रधानमंत्री ऐसे प्रधानमंत्री हैं कि मंत्री कौन बनेगा कौन नहीं रहेगा ये सेवन आरसीआर ही तय करता है, कोई दस जनपद नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। हिंदुस्तान में सिनेमा एक ऐसा है जो लोगों की रगों में दौड़ता है और संयोग से एक दूसरा दृश्य हम आपको चंद सेकंड के लिए दिखला रहे हैं। संजय दत्त पहुंचे हैं मुंबई अपने घर और ये आप देखिए आज यरवड़ा जेल से उनकी रिहाई हुई है।
Hello and welcome to another episode of Gadgets and Gizmos. My name is Gaurav Preeti, and in this week's episode, I am out eating lunch at a fine dine restaurant, man. Yeah.